नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम Sarthak Singh है। मैं शाहजहांपुर में रहता हूँ, फार्म द जर्नलिस्ट। आज हम आपको ज्वार की खेती के बारे में बताएंगे, कैसे ज्वार की खेती की जाती है। धन्यवाद।
यह मेरे ज्वार का फार्म है। सूखी सूखी अवधि को सहन करने के कारण इसको कैमल क्रॉप भी कहते हैं। जो सूखी अवधि होती है इसको ना सहन करने को हम कैमल क्रॉप कहते हैं। ज्वार को मोटे अनाजों का राजा कहते हैं। जो ज्वार होता है उसे हम मोटे अनाजों का राजा कहते हैं। राजस्थान में ज्वार के उत्पादन में अज, अजमेर जिला प्रथम स्थान पर है। राजस्थान राजस्थान में ज्वार का उत्पादन होता है उसमें प्रथम जिला अजमेर का माना जाता है। ज्वार के पुष्प क्रम को पैनिकल या हेड कहते हैं। जो ज्वार का पौधा है उसे हम पैनिकल या हेड कहते हैं। ज्वार एवं कपास प्रायः बहुधा पारंपरिक फसलें हैं। जो ज्वार और कपास होती है वो पारंपरिक फसलें हैं। ज्वार में संकर किस्में विकसित करने के लिए कैम्बल क्रॉप यानी कि कैम्बल क्रॉप साठ नर बाह्य पत्ती में काम लेते हैं। जो कैम्बल क्रॉप होता है, जो हमारा पौधा ग्रो करने लगता है, उसे जो कैम्बल क्रॉप साठ डिग्री सेल्सियस यानी कि नर नर पत्ती में उसे लिया जाता है। पौधों में छोटी अवस्था में एच सी एन आर प्रक्रम अमल अधून जड़ों में बनता है। जो उसका एन एच सी एल यानी कि एन एच सी एल जो होता है उसे जड़ों से यानी कि रूट्स रूट से उसका विकास होना। पशुओं में ज्वार में पचास प्रतिशत से अधिक फूल आने पर खिलता है। जो हमारे जो फूल आते हैं, ये देखिए यहाँ पर ये फूल आ चुके हैं। देखिए यहाँ पर जो आपको फूल नज़र आ रहा है वो पचास प्रतिशत फूल आने पर खिलता है, यानी कि पचास प्रतिशत जब ज्वार खिल खिल जाता है तो उससे पचास प्रतिशत तक उसमें फूल निकल आते हैं। उचित वृद्धि के लिए 26 से 30 डिग्री सेल्सियस यानी कि जो छब्बीस छब्बीस से 30 डिग्री सेल्सियस तापमान की इसकी आवश्यकता उपयुक्त है, यानी कि आवश्यकता होती है। ज्वार के पौधों का सीएन अनुपात अधिक होता है। जो सीएन यानी कि जो जड़ों में रूट्स यानी कि सीएन की मात्रा जो होती है वो अनुपात अधिक होता है। इसलिए आगामी फसलों के उपयुक्त अंकुरित पौधों ही पीले पड़ जाते हैं। जो जो नीचे के जो उसके पत्ते होते हैं वो अंकुरित यानी कि जो उसके जड़ों के जो ऊपर के ऊपर का जो भाग होता है उसका पत्ते जो होते हैं वो पीले पड़ जाते हैं।
अगली फसल की बुवाई करते समय नाइट्रोजन युक्त उर्वरक 20 प्रतिशत अधिक काम में लेते हैं। जो नाइट्रोजन उर्वरक होती है वो 20 से 30 प्रति यानी कि 20 से जो 30 किलो हेक्टेयर यानी कि उर्वरक यानी फर्टिलाइजर्स उपयुक्त प्रतिशत अधिक काम में लेते हैं। और इसके लिए जो मृदा होती है यानी कि सॉइल्स जो होती है दोमट यानी कि चिकनी मिट्टी, चिकनी मिट्टी यानी कि बलुई होती है, दोमट होती है, मटियार यानी कि जो मृदाएं होती हैं वो इसके लिए उपयुक्त मानी जाती हैं। और जो उसका बीज दर होता है सीड्स रेट्स, सीड्स रेट दाने के लिए 9 से 12 किलो यानी कि 12 किलो हेक्टेयर्स प्रति हेक्टेयर। और जो चारे के लिए होता है वो 45 से 40, जितना बीघा होगा उतने ही बीघा में ये आपको सीड्स डालने हैं। और जो पौधों की दूरी होती है जो पाइप पैंतालीस इंटू बारह सेंटीमीटर, और जो संख्या होती है पौधों की संख्या वो कम से कम पंद्रह हज़ार हेक्टेयर यानी कि पंद्रह हज़ार हेक्टेयर तक इसकी पौधों की संख्या हो सकती है। और जब पौधा ग्रो करने लगता है, यहाँ पर देखिए बहुत ही बढ़िया मात्रा में ग्रो कर चुका है पौधा, यहाँ पर देखिए। और जो हम टेबल क्रॉप कराते हैं वो जब पौधा ग्रो कर चुका होता है उसके बीच में हम टेबल क्रॉप भी करा देते हैं। धन्यवाद।